Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 13.2 से question number 8। A spherical glass vessel has a cylindrical neck 8 centimetre long, 2 centimetre in diameter. एक स्फेरिकल ग्लास वेसल है, यानी शीशे का बर्तन है कोई, और उसकी जो नेक है ना, जो गर्दन है, वो सिलेंड्रिकल शेप की है। इस तरह का बर्तन है ये। ये कोई शीशे की बॉटल है, ऊपर सिलेंड्रिकल पार्ट है, सिलेंड्रिकल पार्ट की हाइट दे रखी है 8 सेंटीमीटर और इसका जो डायमीटर दे रखा है इसके मुंह का, ये डायमीटर दे रखा है 2 centimetre. The diameter of the spherical part is 8.5 centimetre. आगे दे रखा है कि ये जो बॉटल है स्फेरिकल पार्ट, इसका डायमीटर 8.5 सेंटीमीटर है, ये portion. By measuring the amount of water it holds, a child finds its volume to be 345 centimeter cube. किसी बच्चे ने इसके पा-, इसमें जो पानी था उसको नाप के बताया कि थ-, इसमें 345 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम है। Check whether she is correct. तो आपको चेक करना है कि क्या वो बच्चा सही है। Taking the above as the inside measurements, और ये जो मेजरमेंट्स दे रखी है ना, इन्हें आप इनसाइड मेजरमेंट्स मान लेना, यानी कि शीशे की कोई मोटाई नहीं है, अंदर अंदर का ही है ये जो मेजरमेंट है। एट पाई 3.14, और पाई की जगह इसमें आपको 3.14 का यूज़ करना है। तो क्वेश्चन ये है कि किसी बच्चे ने इसमें जो पानी था उसको नाप के ये बता दिया कि 345 सेंटीमीटर क्यूब इसका वॉल्यूम है। अब वो बच्चा सही कह रहा है या गलत कह रहा है, ये आपको पता चलाना है। आप कैसे पता चलाएंगे? आप सिंपल इसका जो ये है बॉटल, जो वेसल है, आप इसका वॉल्यूम निकालेंगे। अगर आपका वॉल्यूम 345 आता है तो वो बच्चा सही कह रहा है। अगर आपका वॉल्यूम 345 से अलग आता है, कुछ और आता है, तो वो बच्चा गलत कह रहा है। तो बेसिकली करना क्या है कि ये जो वेसल है इसका आपको वॉल्यूम निकालना है। और वेसल के अंदर दो चीज़ें हैं, एक तो ये सिलेंड्रिकल पार्ट है और एक ये स्फेरिकल पार्ट है। तो पूरे बर्तन का वॉल्यूम निकालने के लिए volume of cylinder plus volume of sphere किया जाएगा। चलिए तो वेसल का वॉल्यूम निकाल लेते हैं। Volume of vessel is equal to volume of cylinder plus volume of sphere. Cylinder और स्फेयर के हम यहाँ पे यूनिट्स लिख लेते हैं, जो चीज़ें इसमें गिवन है। जो सिलेंडर है, सिलेंडर का डायमीटर 2 सेंटीमीटर दे रखा है, क्वेश्चन में यूज होता है रेडियस, तो रेडियस इसका हाफ हो जाएगा यानी 1 सेंटीमीटर, तो ये चीज़ यूज होगी। और सिलेंडर की जो हाइट है वो 8 सेंटीमीटर है, ये चीज़ यूज होगी। अब आते हैं स्फेयर पे। स्फेयर का डायमीटर दे रखा है, इसे मैं बड़े डी से डिनोट कर लेता हूँ, ये 8.5 है। क्वेश्चन में यूज होता है रेडियस, तो रेडियस निकालेंगे, तो रेडियस निकालने के लिए 8.5 का हाफ किया जाएगा। तो इसे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो इसका पॉइंट हटा लेता हूँ मैं, तो पॉइंट हटाऊंगा तो ये नीचे 10 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये 20 बन गया।
और सिंप्लीफाई करूँगा तो दोनों फाइव से कट रहे हैं, ये सेवनटीन आ गया और ये फोर आ गया। तो ये जो वैल्यू है ना, ये आप इस क्वेश्चन के अंदर यूज़ करना। रेडियस से अलग स्फेयर में कुछ होता ही नहीं है। तो इन्हें मैंने छोटे आर से डिनोट किया है सिलेंडर को, और स्फेयर की रेडियस को मैंने बड़े आर से डिनोट किया है, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर दो तरह की रेडियसेस हैं, एक छोटी और एक बड़ी है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है ना, तो आपको उसके अंदर अपने आर और बड़े आर और छोटे आर को डिनोट करना होता है, क्योंकि अलग अलग आर होते हैं। चलिए वॉल्यूम ऑफ वेसल हो जाएगा volume of cylinder plus volume of sphere. Cylinder का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो छोटा आर लूंगा मैं यहाँ पे। वॉल्यूम ऑफ स्फेयर होता है four upon three pi R का क्यूब, यहाँ मैं बड़ा आर लूंगा क्योंकि स्फेयर का रेडियस बड़ा है। अब इन दोनों में अगर कुछ कॉमन है तो बाहर ले लेते हैं। मुझे पाई दोनों में दिख रहा है, पाई से अलग कुछ भी कॉमन नहीं है, पाई मैंने बाहर ले लिया। यहाँ से बच गया छोटे आर का स्क्वायर और छोटा एच, यहाँ बच गया फोर अपॉन थ्री, पाई तो बाहर आ गया और बड़े आर का क्यूब। अब वैल्यू पुट करते हैं, पाई की जगह थ्री पॉइंट वन फोर लेना है, थ्री पॉइंट वन फोर और छोटे आर का स्क्वायर यानी वन इंटू वन और हाइट, तो one into one into eight, ये फोर अपॉन थ्री इंटू बड़ा आर है सेवनटीन बाई फोर और ये तीन बार लिखना है, seventeen by four, seventeen by four into seventeen by four, bracket close. Three point one four, first term बन गया एट वन ज़ार एट, आगे फोर से फोर कट गया और ऊपर seventeen into seventeen into seventeen यानी सेवनटीन का क्यूब आ गया। अगर आपको सेवनटीन का क्यूब पता हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे, सेवनटीन को सेवनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा उसे फिर सेवनटीन से करेंगे, तो ये जो वैल्यू आएगी फोर नाइन वन थ्री आएगी। और नीचे नीचे फोर फोर ज़ार सिक्सटीन और सिक्सटीन थ्री ज़ार फोर्टी एट, ये फोर्टी एट आ गया। नेक्स्ट स्टेप में थ्री पॉइंट वन फोर और ये एट प्लस, अब इस वैल्यू को डिवाइड कर लेते हैं क्योंकि इस वैल्यू को डिवाइड तो करना पड़ेगा, तो डिवाइड यहाँ कर लेते हैं, four nine one three divided by forty eight, forty eight one ज़ार फोर्टी एट सीधा सीधा जा रहा है, वन आ गया, ऊपर से उतर के वन आ गया, इलेवन छोटा पड़ रहा है तो ज़ीरो का पहाड़ा चलेगा, फोर्टी एट ज़ीरो ज़ार ज़ीरो, फिर ये रिमाइंडर वन इलेवन आ गया, फिर ऊपर से थ्री आ गया, ये टू पे थ्री पे, थ्री पे तो जाएगा नहीं, टू पे जा रहा है, ये टू पे जाएगा नाइन्टी सिक्स, माइनस करेंगे तेरह में से छः गए सात और यहाँ पे दस में से नौ गया एक, तो छोटा है, रिमाइंडर छोटा आ रहा है तो पॉइंट लगा लेंगे तो यहाँ ज़ीरो लग जाएगा। अब वन सेवेंटी, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व हो गया और फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, वन सिक्सटी और उसके बाद एट भी है, तो फोर पे तो ज़्यादा हो जाएगा, थ्री पे जाएगा ये। फोर्टी एट थ्री ज़ार ट्राई करते हैं, फोर्टी एट थ्री ज़ार फोर और टू बारह तेरह चौदह, one forty four, one forty four आएगा, दस में से चार गया छः, छः में से चार गया यहाँ पे दो, पॉइंट लगा हुआ है तो ज़ीरो लगा सकते हैं। और फोर्टी एट फाइव ज़ार टू हंड्रेड फोर्टी होता है। माइनस किया तो ट्वेंटी आ गया, पॉइंट लगा रखा है तो ज़ीरो लगा दिया। अब टू हंड्रेड आ गया, ये फोर्टी एट आ गया। ये फाइव पे तो जाएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे एट है, फोर्टी होता तो फाइव पे पूरा जाता, तो ये फोर पे जाएगा। फोर्टी एट फोर ज़ार एट फोर ज़ार thirty two, sixteen seventeen eighteen nineteen, तो फोर पे चला गया ये वन नाइन्टी टू। बस पॉइंट के बाद आपने तीन नंबर तक कर दिया, दैट इज़ ये मोर देन इनफ है, इसके बाद करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो पॉइंट के बाद तीन नंबर तक भी नंबर आपका काफ़ी होता है। थ्री फाइव फोर ले लिया मैंने। अब सॉल्व करते हैं तो थ्री पॉइंट वन फोर इसे प्लस करेंगे तो वन हंड्रेड टू में एट जुड़ जाएगा, तो ये वन हंड्रेड टेन आ जाएगा पॉइंट थ्री फाइव फोर। अब ये दो नंबर आपको दिख रहे हैं बड़े बड़े, इनका आपको प्रोडक्ट करना पड़ेगा। प्रोडक्ट तो आप कर ही लोगे। 314 को इस बड़े से नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी three four six five one one five six. और पॉइंट के बाद यहाँ तीन नंबर है और पॉइंट के बाद यहाँ दो नंबर है, तो आपको टोटल पाँच नंबर छोड़ के पॉइंट लगाना है। एक दो तीन चार पाँच यहाँ लग जाएगा, तो three four six point five one यही आपका आंसर है। इसे थोड़ा और छोटा भी करके लिख सकते हैं, three four six point five one भी लिख सकते हैं आप, क्योंकि पॉइंट के बाद दो नंबर तक लिख देना काफ़ी होता है। और ये है सारा सेंटीमीटर में और ये है क्यूब। तो आपका आंसर आया है three four six point five one, लेकिन उस बच्चे का आंसर बताया था कि थ्री फोर फाइव आया है, तो क्या वो बच्चा सही है या गलत है? तो बच्चे का आंसर बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पे हम अपना आंसर लिखेंगे। तो बच्चा इसके अंदर लड़की थी, शी, शी इज करेक्ट और इनकरेक्ट, तो she is incorrect, she is incorrect, correct answer is, ये करेक्ट आंसर है three four six point five one centimetre cube. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।